नमस्टरस मैं हूँ प्रदीप और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने PC या लैपटॉप को वाइफाई से कैसे कनेक्ट कर सकते हूँ वाइफा या फ़िव वाइरलस Networksへ तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने Computer, या लैपटॉप पर आना ना है जिसको आप अपना Computer open कर लेंगे उसके बाद आपको हिहां तास्क बार में कि साइड में आना है टास्क बार में तो यहां पर आपको नेटवर्क का वो मिलेगा लोगो यानि कि इंटरनेट कनेक्शन का इसको आपको क्लिक करना है अब जो है जितने भी वाइफा नेक्शन्स अवेलेबल होंगे वो आपको यहां नजर आएंगे उपर इसके बाद जिस जो है पिन डालने के बाद आपको next करना है और ऐसे में आगर right की आप डालेंगे तो यह connect हो जाएगा इसके अलावब दोस्तों अगर आप हमेशा automatically connect करने करें रखना चाहते हो कि कभी भी आपका network कि कभी भी आपका जो है wifi network पे हो तो जो है automatically आपका system connect कर ले तो इसके लिए आपको इसको click करके रखना पड़ेगा और दोस्तों अगर आप अपने mobile से इसे चलाना चाहते हो तो जो है आपको यहां अगर वो नजर नहीं आ रहा है तो जो है आपको अपने mobile में जो है hotspot का जो option है उसको जो है click करना होगा तो हम देखें यहां पर hotspot का मैंने अभी open कर लिया है hotspot तो जो है अब आप देख सकते हैं यहां पर John Cena आ चुका है है जैसे ही मैंने hotspot on किया तो अब जो है हम इसको connect करते हैं connect तो यह की मांग रहा है तो अब हम पासवर्ट डाल देते हैं यहां पर तो हमने password डाल दिया इसके बाद जो हमने next कर दिया और do you allow your PC to be discoverable by other pieces and devices on this natural तो अगर आप चाहते हों कि आपका PC other devices से discover हो जाये तो इसके लिएस कर सकते हैं वरना no भी कर सकते हैं तो no करते हैं हम कोई भी odd wise हमारे PC को discover नहीं कर पाएगा तो तो दुस्कों अब देख सकते हैं आप यह connect हो चुका है उन्हें open कर लीजे और use कीजिए search कीजिए तो ऐसे आप किसी भी Wi-Fi network से connect कर सकते हैं तो दोस्तों यह था तरीका फोन को Wi-Fi network से connect करने का आई होप आपको यह वीडियो पसन आई हो और दोस्तों अगर वीडियो पसन आई है तो प्लीज लाइक कर दीजेगा और आज के लिए बस इतना ही अगले वीडियो में फिर मिलेंगे